पूज्यवर आचार्य प्रवर श्री पूज्यपाद देवस्वामी विरचिता श्री सर्वार्थ सिद्धि ग्रंथराज पृष्ठ नंबर दो सौ इकहत्तर टू सेवन वन, अध्याय नंबर सात, गद्य नंबर छः सौ छियासी, सिक्स एट सिक्स। अत्र आह, यहाँ कहते हैं। क्या कहते हैं? तो कोई शंकाकार कहता है, उक्तम भवता, हे भगवान आपने बतलाया या कहा। क्या कहा? हिंसादि निर्वृत्ति व्रतम इति। आपने कहा हिंसादि की निर्वृत्ति का नाम व्रत है। हिंसादि पांच पापों का छूटना व्रत है, ऐसा आपने सूत्र दिया कि हिंसादि पांचों पापों से विरति का नाम व्रत है। तत्र ना जानीमः, हे भगवान मैं उनको नहीं जानता। कि हिंसा दया, वे हिंसा आदि क्या है? क्रिया विशेषा इति यत्र उच्यते, वे हिंसा आदि क्रिया विशेष क्या है? जिन हिंसा आदि को आपने छोड़ने का उपदेश दिया मैं उन्हें नहीं जानता। तो आचार्य कहते हैं उसे यहाँ पर कहते हैं युगपद वक्तु वक्तुम आसक्तत्वात् तल्लक्षण निर्देशस्य क्रम प्रसंगे याशावादौ चोदिता सैव तावत् उच्यते। आचार्य कहते हैं उन पांचों का लक्षण एक साथ कहना अशक्य है, अर्थात उन पांचों का लक्षण एक साथ नहीं कहा जा सकता। इसीलिए क्रम प्रसंगे क्रमशः या एक के बाद एक उनका कथन किया जाएगा, जो कि क्रमशः स्टार्ट करके एक का कथन पूर्ण करके पुनः फिर दूसरे का लक्षण क्रमशः कहेंगे। आइए सबसे पहले क्रम प्राप्त हिंसा, क्योंकि आचार्य भगवंत ने सूत्र नंबर एक में कहा था हिंसा नृतस्तेया ब्रह्म परिग्रहभ्यो वृतिर्व्रतम। अब उसे ही आचार्य यहाँ पे क्रमशः एक एक पाप का स्वरूप स्पष्ट करते हुए कहते हैं। प्रमत्त योगात प्राण व्यपरोपणम हिंसा।
प्रमत्र प्रमत्त योगात प्राण व्यपरोपणम हिंसा। प्रमत्त योगात, प्रमत्त योग से प्रमाद सहित योग प्रमत्त योग कहलाता है और प्रमत्त योग से प्राण व्यपरोपणम, प्राणों का वध करना, घात करना, छीनना हिंसा हिंसा है। हिंसा की परिभाषा क्या बनाई? प्रमाद के योग में किसी के प्राणों का या स्वयं के प्राणों का घात करना हिंसा है। अब एक एक शब्द को स्पष्ट करते हैं। पैराग्राफ नंबर 687, प्रमादः सकषायत्वं तत् बाणात्मा बाणात्म परिणामः प्रमत् प्रमत्तः। प्रमाद, प्रमाद क्या है? सकषायत्वम, कषाय सहित पने का या कषाय सहित भाव का नाम प्रमाद है और उस प्रमाद या उस कषाय पने से युक्त जीव के परिणामों का नाम प्रमत्तपना है। प्रमत्तस्य योगः प्रमत्त योगः, और प्रमत्त है योग जिसका, या प्रमाद से युक्त योग का नाम ही प्रमत्त योग है। प्रमत्त का योग ही प्रमत्त योग है। तस्मात् प्रमत्त योगात् इंद्रियादयो दस प्राणाः तेषां यथासंभवं व्यपरोपणं वियोगकरणं हिंसेति अभिधीयते। उस प्रमाद से युक्त, तस्मात् प्रमाद योगात, प्रमाद से युक्त अर्थात कषायवान जीव के द्वारा हिंसा इंद्रियादया, इंद्रिय आदि जो दस प्राण, दस प्रकार का प्राण है, हमने अच्छी तरह दस प्रकार के प्राणों को पढ़ा। कौन कौन से हैं दस प्राण? तो पांचों इंद्रियां, तीन बल और श्वासोच्छ्वास और आयु, उनका यथासंभवम तेषां यथासंभवम वियोगकरणम, उनमें से किन्हीं प्राणों का छीन लेना, क्योंकि ये प्राण परस्पर आधारित हैं, उनका छीन लेना, उनका वियोग करना, उनको अलग करना, इनका नाम हिंसा अविधीयते कहा गया है या हिंसा कही जाती है।
सा प्राणिनः दुख हेतुत्वात् अधर्म हेतुः, वह हिंसा प्राणियों को दुख देने के कारण या दुख का कारण होने से अधर्म का कारण है, इसलिए उसे पाप कहा गया। प्रमत्त योगात् इति विशेषणं केवलं प्राण विपरोपणं न न धर्माय धर्माय इति, इति ज्ञापनार्थम। आचार्य कहते हैं ये मत सोचना कि प्राणों का मात्र हरण करना हिंसा है, नहीं, प्रमत्त योग के होने पर की गई हिंसा का नाम हिंसा है। यदि प्रमाद का योग नहीं है तो हिंसा नहीं होती। जैसे कि हम पहले भी पुरुषार्थ सिद्धि उपाय के अंदर बहुत अच्छी तरह इस विषय को पढ़कर आए, तो स्पष्ट रूप से आचार्य ने लिख दिया कि प्राण, प्राण केवलम प्राण विपरोपणम ना अधर्मा अधर्माय इति ज्ञापनार्थम। केवल प्राणों का विपरोपणम अधर्म नहीं है, अपितु प्रमत्त योगात इस विको इति विशेषणम, ये उसकी विशेषता है। उक्तम च, उक्तम च शब्द का अर्थ है ऐसा पहले कभी किन्हीं अन्य ग्रंथों में या अन्य स्थानों पर कहा गया है। भगवान पूज्यपाद देव स्वामी के सामने जो ग्रंथ आगम उपलब्ध थे उनमें इस प्रकार की बात कही गई, इस प्रकार की बात लिखी गई, या उन्होंने इन्हें किन्हीं के माध्यम से सुना, उन्हें भी कहते हैं उक्तम च, अर्थात ऐसा कहा गया है। क्या कहा गया है? तो कहा भी गया है, कहा भी है योजयति चाशुभिन चाशुभिर्न च वधेन संयुते, कहते हैं संयुते, वह प्राणी दूसरों को प्राण से वियुक्त करता है तो भी उसे हिंसा नहीं लगती। आपने जब सर्वार्थ सिद्धि, पुरुषार्थ सिद्धि उपाय पढ़ा तो वहाँ भी कहा कि यदि प्रमाद के योग से रहित है तो हिंसा होते हुए भी हिंसक नहीं है। उक्तम च, और इसी प्रकार का अन्य ग्रंथों में भी आगम प्रमाण उपलब्ध है, उसे भी यहाँ पर कहते हैं। ये संभवतया प्रवचन सार की क्षेपक गाथाएं हैं। क्षेपक का अर्थ होता है मिक्स कर दी गई, अर्थात किन्हीं स्थानों पर लिखी थी वहाँ से उन्हें वहाँ पर रख दिया।
कुछ गाथाएं ऐसी हैं जो पूर्व आचार्यों ने प्रायः कर एक सी गाथाओं का प्रयोग किया है, क्योंकि कुछ बातें मूल आगम में इसी प्रकार से प्रचलन में चल रही थीं। जिन आचार्य को तत्संबंधी कथन करने का अवसर प्राप्त हुआ, उन्होंने उन गाथाओं को एज it is उन स्थानों से लाकर और यहाँ पर रख दिया। उच्चालिदिहिं पादे ईर्या समिदस्य निगमट्ठाणे आवादे धेज्ज कुलिंगो मरिज्ज तज्जोग मासेज्ज मासेज्ज णहि णहि तस्य तन्निमित्तो बंदो सुहुमो विदेश दो समये मुच्छा पहि परि परिग्रहोत्तीय अज्झप पमाणो पमाणदो भणिदो। अब यहाँ पर क्या कहते हैं, क्रमशः इसको देखते हैं। ईर्या समिति से युक्त साधु के अपने पैर के उठाने पर उच्चा लिहिम पादे, पैर के उठाने पर चलने के स्थान में यदि कोई क्षुद्र प्राणी उनके पैर से दब जाए, लेकिन स्थिति क्या है, ईरिया समिदस्य निगम अट्ठाणे, उन्होंने पैर उठाया और उस गमन करते हुए स्थान में उनके पैर के नीचे कोई जीव आ गया, लेकिन वे मुनिराज कैसे हैं, ईरिया समिति से चल रहे हैं। ईरिया समिति क्या, चौकर मही लख, अर्थात चार हाथ भूमि को देखकर फिर आवागमन करने वाले हैं, और उसके संबंध से मर जाए, उनके पैर से वो दब जाए। आवादे धेज्य कुलिंगो मरेज्य, और यदि मर भी जाए तो भी उस निमित्त से थोड़ा सा भी बंध आगम में नहीं कहा, उसके निमित्त से उनको थोड़ा सा भी कर्मबंध नहीं होगा। क्यों? नहीं तस्य तन्निमित्तो बंधो सुहिमो विदेश दो समय। समय मतलब आगम में कहा गया है कि थोड़ा सा भी उनके तन्निमित्तो बंधो सुहिमो, थोड़ा सा भी नहीं नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि जैसे आध्यात्म दृष्टि से मूर्छा को ही परिग्रह कहा गया है, वैसे यहाँ भी रागादिक परिणाम को हिंसा कहा है। मूर्छा परिग्रहोत्तीय, जैसे मूर्छा को ही परिग्रह कहा गया है, किसमें? आध्यात्म में। अज्झप, पमाणदो भणिदो। उसी प्रकार यहाँ पर भी क्या कहा गया है? उसी प्रकार यहाँ भी राग को क्या कहा गया है? हिंसा कहा गया। जहाँ राग नहीं है वहाँ हिंसा नहीं है। स्पष्ट रूप से इस विषय को वहाँ हमने बहुत स्पष्ट पढ़ा। अब उसका आगम प्रमाण यहाँ पर देखने को आया। ननुचा, अब पुनः शंका करते हैं, जहां जहां भी ननु शब्द आए वहां शंका है, ऐसा जानना। ननु क्या च प्राण विपरोपणा रोपण अभावे अपि प्रमत्त योग मात्रात् एव हिंसेति हिंसेष्यति उक्तम च। और कहते हैं, प्रश्न करने वाला पूछता है, प्राणों का विनाश ना होने पर भी केवल केवल प्रमत्त योगात एव हिंसेष्यति, अकेली प्रमाण प्रमाद का योग हो तब भी हिंसा हो जाती है। तो उक्तम च, हाँ, इस विषय में भी आगम में कथन है। क्या कथन है तो बतलाते हैं। इस प्रकार की गाथा, एक गाथा श्री ग्रंथराज मूलाचार्य जी में भी उपलब्ध होती है, और वैसे ये विषय हम वहाँ पर स्पष्ट रूप से पढ़कर आए ही हैं। मर्दु वा जीवदु वा जीवो अदयाचारस्य निच्छेद निच्छेदा हिंसा। पयदस्य नत्थिबंधो हिंसा मित्तेन समिदस्य। मरुदो वा जीयदो वा, मर जाए चाहे जीता रहे तो भी आदयाचारस्य यत्नाचार से रहत निच्छेदो या निच्छेदा हिंसा, नियम से हिंसा है। यदि जीव मरे अथवा ना मरे, लेकिन यदि प्रमाद का योग है, प्रमाद पूर्वक, प्रमाद किसे कहा? शकषायत्वम, कषाय सहित जीव को प्रमादी कहा, और वो प्रमाद सहित है तो उसे हिंसा ही जानो। पयदस्य नत्थि बंधो हिंसा मित्तेन समिदस्य। और आगे कहते हैं यत्नाचार पूर्वक प्रवृत्ति करते हुए हुए जीव के हिंसा के हो जाने पर भी हिंसा का दोष नहीं लगता। पयदस्य नत्थि बंधो, किसके नहीं है? हिंसा मित्तेन समिदस्य, समिति पूर्वक चौकर मही लख, अच्छी तरह यत्नाचार पूर्वक जो आचरण कर रहा है उसके हिंसा होने पर भी हिंसा नहीं है।
अब आचार्य उसको समझाते हुए कहते हैं, ये उसने प्रश्न के रूप में पूछा क्योंकि उसने भी मूल में ग्रंथ आगम पढ़े होंगे, तो उन्होंने ये शंका के रूप में रखा। अब आचार्य समाधान में कहते हैं, नैष दोषः, यह कोई दोष नहीं है। अत्रपि प्राणरोपणम अस्ति भावलक्षणम तथा च उक्तम। आचार्य कहते हैं क्योंकि यहाँ पर भी भाव रूप प्राणों का नाश ही है। अच्छी तरह जानना कि अगर वहाँ जो आपने लक्षण बनाया वो लक्षण में दोष दिखा रहे हैं कि आपने लक्षण बनाया था प्रमाद पूर्वक प्राण विपरोपणम हिंसा, अब प्रमाद का योग तो है नहीं, अब मरा तो कोई जीव है नहीं, तो प्राण विपरोपणम तो हुआ नहीं, लेकिन प्राण विपरोपणम नहीं होने पर भी आपने मात्र प्रमाद के योग को हिंसा कह दिया। ये बात हमको जमी नहीं। आचार्य ने कहा क्यों नहीं जम रही है? तो उन्होंने कहा देखो अगर ऐसा करोगे तो आपके लक्षण में दोष आ जाएगा, जो महास्वामी महाराज ने लक्षण दिया। आचार्य कहते नहीं ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर भी जो प्रमाद का योग है वह भी भाव हिंसा है, उसके माध्यम से ही हिंसा हो गई। कैसे हो गई बताते हैं। उक्तम च, ऐसा कहा गया है, स्वयमेव आत्म स्वयमेव स्वयमेवात्मना नात्मानं हिंस हिंस्यात्मा प्रमादवान पूर्वं प्राणांतराणां तु पश्चात् स्याद्वा न वा वधा। कहते हैं कि प्रमाद से युक्त आत्मा पहले स्वयं अपने द्वारा ही अपना घात करता है, उसके बाद दूसरे प्राणियों का वध होवे या ना होवे। स्वयमेव आत्मानम आत्मानम आत्मना आत्मानम हिंस्यति आत्मा प्रमादवान। जो प्रमादवान है, प्रमाद से युक्त है, वह स्वयं ही सबसे पहले अपनी स्वयं की हिंसा करता है। पूर्वं प्राणांतराणाम तु पश्चात, बाद में कोई जीव मर भी सकता है ना वा वधा, मरे भी ना मरे भी। मन में भाव आ गया, उसने एक बंदूक ली और मन में भाव किया आज मैं उस जीव को मारूंगा।
अब वो जीव मिला ही नहीं, ढूंढता रहा ढूंढता रहा ढूंढता रहा, वो नहीं मिला, लेकिन आपने परिणाम किया तो आपकी कषाय का लेवल क्या विचारणीय है। आपकी कषाय का लेवल क्या, आपकी हार्ट बीट क्या, आपका ब्लड प्रेशर क्या, आपके शरीर का पसीना, आपकी आंखों की लालिमा, ये सारी सारी चीज़ें क्यों बदली? क्योंकि आपके परिणामों में हिंसा प्रविष्ट हो गई है। सामने वाला जीव मिला ही नहीं, मरना तो दूर की बात, ना मिला ना मरा। देखो आचार्य ने कितनी संक्षेप में, जिसे भगवान अमृतचंद्र देव ने पुरुषार्थ सिद्धि में क्या विस्तार दिया, लगभग 50-60 श्लोक दिए, उसे आचार्य भगवंत ने एक पैराग्राफ के माध्यम से हमारे सामने हिंसा को अच्छी तरह समझाया। अब आगे दूसरे पाप की ओर चलते हैं।